बात कर लेते हैं राजसवा चुनाओं की पंधा राजों की 56 सीटों पर राजसवा के चुनाओं होने हैं अधिकांच सीटों पर निरविरोध निरवाचन होना तह है लेकिन दो राज जैसे जहांपर की मुकाबला होना तह माना जा रहा है यह हैं उत्तरप्रदेश और साथी क यह देखने की बात होगी कि जब चुनाव होता है तो वाकई बीजेपी को इसमें काम्या भी मिलती है या नहीं। अब दस सीटों के लिए 11 उमिदवार मैदान में है और 27 फरवरी को चुनाओ की नौबत आ गई है उत्तर प्रदेश में राजसभा की एक सीट जीतने के लिए 37 वोटों की जरूरत है अगर आरेली के 9 विधायकों को भी जोड ले तो बीजेपी को 286 विधायकों का समर्थन हास यानि अपने 8 उमिदवारों को जीताने के लिए पार्टी को 10 अतिरिक्त वोटों की जरूरत है इसी तरह समाजवादी पार्टी को अपने 3 उमिदवारों को जीताने के लिए 111 वोटों की जरूरत है जबकि उसके पास कॉंग्रेस को मिलाकर 110 विधायकों का ही समर्थन हासि इसका मतलब समाजवादी पार्टी को एक और वोट की दरकार है ऐसे में दोनों गुटों की नजर उन तीन विधायकों पर है जो फिलहाल किसी गुट से नहीं जुड़े है इन में राजा भाईय समेट उनकी पार्टी के दो और बीएसपी के एक विधायक शामिल है राजा भाईय लगतार योगी अदितनात की समर्थन की बात करते रहे हैं तो वहीं बीएसपी समाजवादी पार्टी के खिलाफ है ऐसे में अगर समाजवादी पार्टी अपने लिए एक अतिरिक्त वोट नहीं जुटा पाती है तो फिर निर्वाचन के लिए दुईतिये वरियता वोटों की जरूरत पड़ेगी आखडों के लिहास से दुईतिये वरियता वोटों में बीजेपी आराम से बाजी मार लेगी प्रदान मंत्री जी का जो गरंटी चल लई है जो देश में काम हो रहे है जनता के जो विदेशों में देश का नाम आज के दिन में बढ़ रहा है उसमें और मानी मुखवंत्री जी के द्वारा जो यहां पे उत्तरप्रेश को समारा जा रहा है उन दोनों के लिए जो उन्होंने एक छोटा सा मुझे कार्य सौपा है एक अतिरिक्त वोट की जुगाड में लगी समाजवादी पार्टी की मुश्किल इसलिए और बढ़ गई है क्योंकि पार्टी विधायक पलवी पटेल ने उमिद्वारों के चैन में पीडिये की उपेक्षा का आरोप लगाते हुए पार्टी उमिद्वारों के पक्ष में मतदान नहीं करने का एलान कर दिया है पलवी पटेल केंद्रिये मंत्री और एंडिये में सहयोगी अनुप्रिया पटेल की बहन है करनाटक में भी मामला कम दिल्चस्प नहीं है राज में खाली होने जा रही चार सीटों के लिए पांच उमिद्वारों ने पर चपहरा है जिसके चलते चुनाओ तै माना जा रहा है इन में तीन कॉंग्रेस के जबकि एक एक उमिद्वार इंडिये की सहयोगी बीजेपी और जेडियेस के हैं इस चुनाओं में एक उमिद्वार को जीत के लिए नियूंतम 45 वोंटों की जरूरत है राज विधान सभा में कॉंग्रेस के पास 135 विधायक हैं जो 3 सीटे जीतने के लिए परियाप्त है जबकि बीजेपी और जेडियेस के पास कुल 85 विधायक है इसके लावा चार अनिय विधायकों में तीन के कॉंग्रेस उमिद्वारों के पक्ष में मतदान करने की संभावना है पिछले कुछ सालों में बीजेपी ने लोकसभा की तरही राजसभा में भी अपने संख्या बल को बढ़ाने की जोरदार कोशिस की है इससे राजसभा में बीजेपी के सदस्यों की संख्या 93 तक पहुँच गई है पार्टी को जहां भी संभावना दिखती है वह मैदान में उतरती है हर्याना में कम से कम दो मौके ऐसे आए हैं जब संख्या बल नहीं रहते हुए भी बीजेपी समर्थित उमिद्वारों ने बाजी मारी है सुभाश चंद्र और कार्थी के शर्मा का निर्वाचन इसी का उदाहरन है इसी तरह गुजरात में साल 2017 में कॉंग्रेस के वरिष्ट नेता सुर्गी आहमद पटेल के उमिद्वारी को कड़ी चुनौती मिली थी हालाकि आखिर में बीजेपी को हार का सामना करना पड़ा था एक बार फिर राज्यसभा चुनाओं में जो राजमाईश का समय आ गया है नई दिली से प्रशान एंडी टीवी इंडिया